अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफ़ेट जानें एक तरफ सीएबी को लेकर प्रदर्शन और दूसरी तरफ लगातार होते अपराध उत्र प्रदेश की योगी सरकार के लिए दोहरी परिशानी बन गए हैं लगातार होती रेप की घटनाओं ने जहां योगी सरकार के लिए परिशानी पैदा कर दी है वहीं प्रदेश के हाला को देखते हुए विपक्षिस सरकार पर हावी हो रहा है अभी उन्नाओं में जिन्दा जलाईगी पीड़ता का मामला ठंडा नहीं हुआ था कि अब विजनौर में जिला कोर्ट में पेशी पर आए आरोपियों के साथ जो हुआ उसने योगी सरकार की परिशानी बढ़ा दी है मामले पर सपा प्रमुख और प्रदेश के पूर्व मुखिया अखिलेश यादव ने निशाना साथते हुए जमकर योगी पर कटाक्ष किया है अखिलेश यादव ने कहा कि विजनौर में पेशी पर आए आरोपियों की जज के सामने सरयाम हत्या ने साबित कर दिया है कि प अखिलेश यादम ने डबल एंजिन की बात कहकर केंदर और राज दोनों सरकारों को आड़े हाथों लिया और मवजूदा कानूनी हालात पर कटाक्ष किया अखिलेश यादम ने कहा कि जो हालात बन रहे हैं वो बताते हैं कि प्रदेश के अपरादियों में सरकार का खौफ बरकरार नहीं है प्रदेश की सत्ता में कानून को मुद्दा बना कर आई बीजेपी अपने ही वादे और दावे पर फेल होती दिखाई दे रही है जो सरकार के लिए खत्रे की घंटी है अखलेश यादब के तेज होते वारों से भी सरकार खुद को नहीं बचा पा रही और जो हालात हैं उन पर भी सरकार का काबू नहीं है ऐसे में आवाम आखर उमीद किस से करे ब्यूर रपूर्ट मीडिया हल चल